तो अगर आप सरकारी अस्पताल में इलाज कराने की सोच रहे हैं तो ये जो नया मामला पटना से सामने आया है, पहले उसे जान लीजिए, शायद आपका विश्वास उठ जाएगा सरकारी अस्पताल में ऑपरेशन या फिर कोई इलाज कराने के लिए। तो दरअसल पटना के एम्स के अस्पताल में एक डॉक्टर, पुरानी डॉक्टर जहां पे इंटर्न करती थी एम्स में ही, उसमें ऑपरेशन कराने गई। ऑपरेशन हुआ, अच्छे से हुआ, लेकिन नौ महीने बाद उसके ऑपरेशन में कुछ ऐसी कमी दिखने लगी जिसे जानकर अब उसे दोबारा से ऑपरेशन कराना पड़ा। दरअसल एक डॉक्टर ने एम्स के अस्पताल में 21 सितंबर 2021 को ऑपरेशन कराया। ऑपरेशन अच्छे से हुआ, सब ठीक चला, लेकिन 15 दिन बाद उसके टाँके खुल गए क्योंकि वो टाँके पक गए थे, लेकिन उसे रीजन नहीं पता था। जब वो डॉक्टर के पास दोबारा जांच के लिए गई तो डॉक्टर ने उसे बोल दिया कि तुम्हारी लापरवाही के कारण तुम्हारे टांके पक गए हैं और खुल गए हैं। डॉक्टर ने उसे डांट कर निकाल दिया और बाद में उसके थोड़े से जो टांके थे वापस से ठीक कर दिए। लेकिन जब उसने नौ महीने बाद दोबारा से अपने पेट में जो प्रॉब्लम हो रही थी, दर्द बढ़ रहा था, पक रहा था, बहुत सारी चीजें हो रही थी, तो एक प्राइवेट अस्पताल में अल्ट्रासाउंड कराया। अल्ट्रासाउंड में कुछ ऐसा आया जिसके बाद जो उसकी पैरों तले जमीन थी एक तरह से खिसक गई थी, क्योंकि उसके अल्ट्रासाउंड में उसके पेट में 5.6 सेंटीमीटर की रुई दिखी थी। तो पीड़ित लड़की जब अस्पताल गई एम्स में शिकायत करने की ऑपरेशन के समय उसके साथ इतनी बड़ी लापरवाही की गई, जिसके बाद जो अस्पताल वाले थे उसका सपोर्ट करना चाहिए था, उसका दोबारा से इलाज करना चाहिए था, ये सब नहीं किया। अस्पताल वालों ने उस लड़की के साथ धक्का मुक्की की, मारपीट की और उसी के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर दिया कि बेकार में गलत इल्जाम लगा रही है। पुलिस वालों ने भी उसकी कुछ नहीं सुनी। बाकायदा उस लड़की का कहना है कि उसने रिटर्न में एक एफआईआर पुलिस स्टेशन में दी थी, लेकिन पुलिस ने कोई भी कार्रवाई नहीं की। लेकिन जब डॉक्टरों ने उसके खिलाफ एक्शन लेने को कहा तो पुलिस ने ले लिया। वैसे रविवार को उसने दोबारा ऑपरेशन करा दिया है, लेकिन एम्स में नहीं कराया है, प्राइवेट हॉस्पिटल में दो घंटे तक उसका दोबारा से ऑपरेशन हुआ और कॉटन निकाल दी गई। वैसे अगर प्राइवेट अस्पताल में डॉक्टरों की माने तो उसके पेट में उस कॉटन से पक गया था, घाव बन गया था, केस आगे भी बिगड़ सकता था, लेकिन फिलहाल वो सेफ है पर आराम कर रही है, अस्पताल में है। हमें इस मामले में अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ज्यादा अपडेट्स के लिए फॉलो करें outhum news.